Hello friend, Renu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बूंदी की रायता की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आज मैं बूंदी की रायता पार्टी स्टाइल बनाने जा रही हूँ, जो पार्टियों में मिलती है। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही हमारे चैनल पर बने रहिए। मैं आप लोग के लिए new new recipe लेके आती रहूँगी। तो रायता बनाना शुरू करते हैं। रायता बनाने के लिए हम ये आधी कप बूंदी ले लिए हैं। आप कोई भी ब्रांड के बूंदी ले सकते हैं। इसे अब हम पानी में भिगो देते हैं। तो एक बाउल में हम ये बूंदी डाल देंगे। इसमें हम खूब सारा पानी डालेंगे। पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर दें ताकि ये अच्छे से फूल सके। जब तक हमारा बूंदी फूल रहा है तब तक हम दही को फेंट लेते हैं। तो एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, इस पर छन्नी लगा देंगे और एक कप दही डाल के इसे अच्छे से छान लेंगे ताकि ये अच्छे से स्मूथ हो सके। तो एक कप दही डाल दिए है। इसे अच्छे चम्मच की सहायता से इसे छान ले। तो आप इसे मिक्स कर से भी मिक्स करके ले सकते हैं, पर इसे मैं छान रही हूँ, आपको जैसा ठीक लगे। तो देखिए दो कप दही दे के इसे छान के ले लिए हैं। तो देख सकते हैं ये कितना स्मूथ हो गया है। तो इसमें अब हम पानी दे के इसे पतला कर लेंगे। तो दही जो हमारी बहुत गाढ़ी है, आपको जितना गाढ़ा या पतला पसंद हो वही हिसाब से पानी ले ले। आप इसमें दूध भी डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो ले ले। तो पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो देखिए हमारा इतना पतला दही है। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। तो वन बाई फोर चम्मच काला नमक है और साथ में वन बाई फोर चम्मच खाने वाली नमक, सफ़ेद नमक होती है वो डालेंगे। और साथ में वन बाई फोर चम्मच मिर्च पाउडर है। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दें। और साथ में हम आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे। ये रायता में बहुत अच्छा टेस्ट लाता है, आप इसे ज़रूर डालें। ये सब दे के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इसे मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो अब हम इसमें हम बूंदी डाल देंगे। तो बूंदी देखिए हमारा फूल गया है। तो इसे हम मुट्ठी की सहायता से इसे पानी से छान के अलग कर लेंगे। तो सारी बूंदी को छान अलग कर लेंगे। तो देखिए सारी बूंदी हमारी छन गई है, तो देख सकते हैं। अब इसे हम दही में मिक्स करेंगे। तो बूंदी को दही में मिक्स कर दे, इसे दे के अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए बूंदी देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो इसे अब हम तड़का लगा लेते हैं। तो तड़का लगाने के लिए हम गैस ऑन करके ये कलछू चढ़ा दिए हैं। तो आप तड़का पैन भी ले सकते हैं। तो इसमें हम एक टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। ऑयल गर्म होते ही वन बाई फोर चम्मच इसमें हम जीरा डाल देंगे। तो जीरा को अच्छे से चटकने दें। जीरा चटक जाए तो इसमें हम वन पिंच हींग डाल देंगे। ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये अच्छे से चटक जाए तो इसे हम तड़के में डालेंगे। इसे ठंडा होने दें तब डालें, क्योंकि दही में आप ये गर्म ऑयल डालिएगा तो दही जो है हमारी फट जाएगी, रायता जो हमारी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसे ठंडा होने पे इसमें डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। तो देखिए रायता हमारा रेडी हो गया है। तो इसमें अब हम कुछ मसाले डालेंगे। ये बनाना कितना आसान है आप तो देख ही सकते हैं। इसमें अब हम गार्निशिंग के लिए कुछ मसाले ले लिए हैं। मिर्च पाउडर डाल दें, अब भुना हुआ जीरा का पाउडर, इससे बहुत अच्छा लगता है देखने में। तो देखिए भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल दें, ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे। तो देखिए धनिया की पत्ती आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बस ये लुकिंग इससे अच्छा आता है। ये सब दे दिए हैं। देखिए हमारा रायता बन के रेडी हो गया है। देख सकते हैं इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट होती है।
आप इसे एक घंटा तक फ्रिज में रख दें और फिर इसे निकाल के खाएं। ठंडी ठंडी रायता खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही हमारे चैनल पर बने रहिए। Thank you for watching.